TechPP.com के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है सुमुख और आज हम करने वाले हैं speed test comparison between the Realme X7 Pro जो हाल ही में लॉन्च हुआ है इंडिया में, और साथ में हमारे पास है Oppo का Reno 5 Pro 5G and ये भी हाल ही में ही लॉन्च हुआ है इंडिया में। एंड एक बात है कि दोनों फोन्स में सेम chipset हमें मिल जाता है जो है MediaTek का Dimensity 1000 plus। So it would be interesting to see कि इन दोनों फोन्स के बीच में कौन सा ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता है in terms of app opening speed and also RAM management. तो उसी को देखते हैं इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल वाला सब्सक्राइब बटन जरूर दबा दीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए। एज यूजुअल यहाँ पे हम स्टार्ट करेंगे रीबूट टेस्ट के साथ, देखते हैं कि कौन सा फ़ोन पहले बूट होता है। तो रीबूट का मेन्यू तो आ चुका है, थ्री टू वन, साथ में हम इन्हें रीस्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे Realme X7 Pro पहले बूट हो चुका है compare to the Reno 5 Pro 5G। Interesting results. तो अनलॉक कर देते हैं दोनों फ़ोन्स को एंड मैं आपको दिखा दूँ कि दोनों फ़ोन्स जो है वो सेम वाईफाई नेटवर्क के साथ कनेक्टेड है एंड uh, साथ में यहाँ पे कोई भी बैकग्राउंड में ऐप्स रनिंग नहीं है। दोनों फ़ोन्स में प्राइस डिफरेंस तकरीबन पाँच हज़ार का हमें मिल जाता है। तो लेट्स सी परफॉर्मेंस के मामले में कोई डिफरेंस हमें यहाँ पे मिलता है कि नहीं। तो गीक बेंच पहले हम रन कर लेंगे दोनों फ़ोन्स में, even though there is the same chipset, हम देखते हैं कि स्कोर्स में कुछ डिफरेंस आता है कि नहीं। While the test is running मैं आपको बता दूं कि दोनों फ़ोन्स पे जो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट है उसे हमने इंस्टॉल कर दिया है। साथ में प्ले स्टोर से जो भी ऐप्स हम यूज़ कर रहे हैं उन्हें भी सारे अपडेट कर दिए हैं हमने। ऑल्सो दोनों फ़ोन्स में हमने हाईएस्ट रिफ्रेश रेट पे ही डिस्प्ले रखा है, यानी कि जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है Reno 5 Pro 5G पे 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है और जो Realme X7 Pro है वहाँ पे हमें 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले मिल जाता है। दोनों AMOLED डिस्प्लेज ही है। दोनों फोन्स के आठ जी बी रैम वेरिएंट्स हैं हमारे पास, तो रैम मैनेजमेंट राउंड में एकदम फेयर कंपैरिजन रहने वाला है। अब प्रोसेसर तो सेम है दोनों फोन्स में, लेकिन कुछ डिफरेंसेस हैं यहाँ पे, जैसे बैटरी का कैपेसिटी में थोड़ा डिफरेंस है। दोनों पे 65 वाट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। अगर आपको एक डेडिकेटेड चार्जिंग टेस्ट देखना है कंपैरिजन, तो आप उसे यहाँ पे आई बटन में देख पाएंगे। ऑल्सो जो डिस्प्ले है वो थोड़ा डिफरेंट हमें मिल जाता है। 90 हर्ट्ज़ का कर्व्ड पैनल है Reno 5 Pro 5G में, जो थोड़ा ज़्यादा प्रीमियम फील होता है compare to the flat 120 hertz AMOLED display on the Realme X7 Pro। लेकिन ऑफकोर्स क्योंकि 120 हर्ट्ज़ है X7 Pro पे, वहाँ पे वो ज़्यादा स्मूथ फील होता है। जो UI है वो काफ़ी हद तक सिमिलर है। कलर OS हमें मिलता है Reno 5 Pro 5G पे और Realme X7 Pro पे हमें Realme UI मिलता है। कैमरा के बारे में बात करें तो दोनों फोन्स में 64 मेगापिक्सल का कैमरा ही मिलता है, लेकिन Oppo पे सैमसंग का सेंसर है और जो Realme X7 Pro है वहाँ पे हमें सोनी का IMX686 sensor देखने को मिल जाता है।
तो Realme X7 Pro पे आप देख सकते हैं टेस्ट खत्म हो चुका है and just now Oppo Reno 5 Pro 5G पे भी खत्म हुआ है। सिंगल कोर स्कोर यहाँ पे Realme X7 Pro पे 30 पॉइंट ज़्यादा है compare to the Reno 5 Pro 5G, लेकिन जो मल्टी कोर स्कोर है वो हमें ज़्यादा देखने को मिला है Reno 5 Pro पे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग रिजल्ट्स यहाँ पे हैं, but these are again just theoretical benchmarks. हम अभी एक्चुअल speedtest करेंगे with regards to app launching और उसमें देखेंगे कि कौन सा फ़ोन ज़्यादा फास्ट परफॉर्म करता है। तो वापस हम होम चले जाते हैं यहाँ पे and let's launch our set of apps. Amazon पहले लॉन्च करके देखते हैं and Amazon was first on the Reno 5 Pro 5G. Chrome पे चलते हैं and Chrome was I would say more और लेस सिमिलर। हम यहाँ पे एक वेबसाइट uh, लोड करते हैं uh, एक uh, दूसरे टैब में and let's see which of these two loads it faster. तो YouTube लॉन्च करके यहाँ पे देखते हैं and YouTube was first on the Realme X7 Pro. Let's go back home और क्रिकबज लॉन्च करके देखते हैं and Cricbuzz was faster on the Reno 5 Pro. Drive launch करके देखते हैं and Drive was faster on the Reno 5 Pro again. Flipkart launch करके देख लेते हैं अभी and Flipkart was faster on the X7 Pro. तो काफ़ी इंटरेस्टिंग रिजल्ट्स हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। कोई फ़ोन ऐसे कंसिस्टेंटली आगे नहीं रह रहा है। यहाँ पे X7 Pro ज़्यादा फास्ट था मेरे हिसाब से। Facebook ट्राई कर लेते हैं। Facebook was again faster on the X7 Pro. Instagram, Instagram भी X7 Pro पे ज़्यादा फास्ट था। Let's try Ludo King. ये एक ज़्यादा हैवी गेम नहीं है, काफ़ी लाइट गेम है, तो जीपीयू वगैरह ज़्यादा टेस्ट नहीं हो रहा है। सो Realme X7 Pro पे पहले खुला है। It was different screen here, लेकिन I think it is safe to say कि Realme X7 Pro पे ही पहले खुला है गेम। प्राइम वीडियो चेक कर लेते हैं। Prime Video is also faster on the X7 Pro. Let's try Hotstar. Hotstar आप बताइए कमेंट्स में। एंड इंटरेस्टिंगली अगेन मैंने हमारे प्रीवियस speedtest में भी बोला था कि I don't know why Hotstar is asking for mic permission, तो डिनाई कर लेते हैं यहाँ पे। एंड uh, अभी X7 Pro पहले गया उस होम स्क्रीन पे। speedtest चेक कर लेते हैं। प्रीवियस speedtest में जो Realme X7 Pro था उसने अच्छा परफॉर्म नहीं किया था। 100 Mbps connection है मेरे पास, लेकिन वो 70 के आसपास अटक गया था। लेट्स चेक कुछ इंप्रूव हुआ है कि नहीं अभी, या फिर तब मेरे वाईफाई के साथ कुछ प्रॉब्लम था। तो Realme X7 Pro पे पहले speedtest रन कर लेते हैं। And yes, as you can see I am getting the same limited results. पता नहीं क्यों 90 तक गया था लेकिन फिर से पीछे आ गया अभी 80 के आसपास, 85, 86। ओके, अभी इंक्रीज होके वापस जा रहा है 90 पे। So this is good to see. 93 Mbps का डाउनलोड स्पीड है and that is on par with any other phone that I test. तो अच्छा रिजल्ट यहाँ पे अभी देखने को मिल रहा है Realme X7 Pro पे with regards to speedtest. अभी सेम टेस्ट को Reno 5 Pro पे भी रन कर लेते हैं।
एंड अभी Reno 5 Pro पे थोड़ा लिमिटेड स्पीड देखने को मिल रहा है, अराउंड 78 Mbps के आसपास है, लेकिन प्रीवियस speedtest में हमने देखा था कि ये 90-95 के आसपास गया था। आई डोंट नो वाई ये लिमिट हो रहा है इस बार। आप डाउनलोड और अपलोड स्पीड देख सकते हैं 60 टू 70 Mbps के आसपास है। So this might be an issue with my router और ISP, लेकिन दोनों phones around 90 to 95 Mbps तक जाने के केपेबल है। So keep that in mind. Let's go back home now. जो Twitter ऐप है वो लॉन्च कर लेते हैं अभी। And Twitter I think first loaded fully on the Reno 5 Pro 5G. YouTube पे चलते हैं and once you go to YouTube let's go to subscriptions tab. YouTube कौन से फ़ोन पे पहले लॉन्च हो आप बताइए, मैंने इतने अच्छे से नोटिस नहीं किया। Let's leave it over here. YouTube music launch करते हैं एंड YouTube म्यूजिक पहले खुला है Realme X7 Pro पे। Let's go back home. Snapseed, Snapseed was also very neck to neck. Again comments में ज़रूर बताइए। सबवे सर्फर्स लॉन्च कर लेते हैं, जो अगेन एक छोटा सा गेम है, ज़्यादा इंटेंसिव नहीं है। Let's see which of them launch first. तो ये दोनों अलग-अलग वर्जन पे लॉन्च हुए हैं, पता नहीं क्यों, बट uh, आप अगेन बताइए कमेंट्स में कि आपको कौन सा ज़्यादा फास्ट लगा है। Now let's go to Among Us. Among Us पहले लॉन्च हुआ है Realme X7 Pro पे। अब finally Call of Duty Mobile launch कर लेते हैं। ये एक हैवी गेम है, CPU GPU intensive game है, तो इससे पता चल जाएगा कि कौन सा फ़ोन इसे पहले लॉन्च कर रहा है। एंड यहाँ पे Realme X7 Pro ने पहले लॉन्च किया Call of Duty Mobile को, हालांकि सिर्फ एक या दो सेकंड का ही फ़र्क था दोनों फ़ोन्स में, and that is quite negligible. खैर अभी वापस चलते हैं home. Realme X7 Pro I think was slightly faster in the app management round. आप बताइए, यानी कि जो ऐप लॉन्चिंग राउंड था वहाँ पे कौन सा आपको ज़्यादा फास्ट लगा in between these two phones app launching speed के हिसाब से। लेकिन अभी हम रैम मैनेजमेंट टेस्ट कर रहे हैं दोनों फ़ोन्स के बीच में कि कौन से फ़ोन ने ज़्यादा ऐप्स को रिटेन किया है। अगेन दोनों फ़ोन्स में आठ जी बी का ही रैम हमें देखने को मिल जाता है, so it all comes down to the optimization कि कौन से फ़ोन ने ज़्यादा ऐप्स को रखा है मेमोरी में। तो एंड से ही चालू करते हैं। Call of Duty Mobile is in memory. वापस चलते हैं home, let's go to Among Us. यहाँ पे टैप नहीं हुआ, खैर दोनों मेमोरी में है, which is good. Let's go to Subway Surf and Subway Surf भी मेमोरी में है दोनों फ़ोन्स में। Let's try Snapseed. Snapseed is also in memory. YouTube Music memory में है, YouTube is also in memory, Twitter is in memory, speedtest is in memory. काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है दोनों फ़ोन्स का अभी तक। Hotstar is in memory, Prime Video is in memory, Ludo King is in memory which is great. Instagram, Instagram भी मेमोरी में है, Facebook Facebook भी मेमोरी में है, गूगल कीप, तो Google Keep Reno 5 Pro 5G में मेमोरी में था, लेकिन Realme X7 Pro ने इसे रीलोड किया है। Let's go to Flipkart. Flipkart again was in memory on the Reno 5 Pro, लेकिन Realme X7 Pro ने रीलोड किया है। Drive, Drive again was in memory on the Reno 5 Pro. Cricbuzz is also in memory, reload हुआ है X7 Pro पे। Amazon, Amazon दोनों फ़ोन्स पे रीलोड हुआ है। And finally Geekbench, Geekbench भी दोनों फ़ोन्स पे रीलोड हुआ है। सो वेल क्लियरली आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि रैम मैनेजमेंट राउंड में Reno 5 Pro में थोड़ा बेटर जॉब uh, किया है Reno 5 Pro ने compare to the Realme X7 Pro. And RAM management के हिसाब से I would say कि Reno 5 Pro 5G is the winner over here. लेकिन ऐप लॉन्चिंग स्पीड के मामले में मुझे लगता है कि Realme X7 Pro थोड़ा बेटर है। सो, दोनों फोन्स में because you get the same chipset, performance बहुत हद तक आपको सिमिलर मिल जाता है। जैसे मैंने पहले ही कहा कि Reno 5 Pro 5G तकरीबन पाँच हज़ार रुपये ज़्यादा है compare to the Realme X7 Pro. So unless you want the other features, जैसे कैमरा फीचर्स इस फोन में बहुत सारे दिए गए हैं और डिस्प्ले जो है वो कर्व्ड है। So unless you want the specific features, मैं कहूँगा कि Realme X7 Pro provides better value for money. अगर आप गेमिंग भी करना चाहते हैं या फिर डे टू डे टास्क भी करते हैं तो परफॉर्मेंस जो है वो Realme X7 Pro पे बहुत ही अच्छा आपको मिलने वाला है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइए, अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।